नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपको एक बहुत ही महत्वपून विशे के बारे में बताऊंगी G20 की 18th Heads of State and Government Summit ये समिट सिप्टेंबर 2023 में New Delhi इंडिया में होने वाला है और इस साल की इंडियन प्रेजिदेंसी ने एक खास थीम चूज किया है One Earth, One Family, One Future इस थीम से हमें यह समझने को मिलता है कि हमारा प्लानेट Earth पर जो भी है, चाहे वो इनसान हो, जानवर हो, बेड़ पौदे हो या फिर माइक्रो और्गानिजम्स हो सब एक दूसरे से जुड़ते हैं और हमारा फ्यूचर इन सब के साथ जुड़ा हुआ है जी ट्विंटी समिट का में इवेंट होगा लीडर समिट जहां पर साल भर के मिनिस्टीरियल मीटिंग्स, वोरकिंग ग्रॉप्स और इंगेजमेंट ग्रॉप्स के रिजल्ट्स डिसकास होंगे इंडियन प्रेजिदेंसी के तहट एक और इंपॉर्टन फोकस है लाइफस्टाइल फॉर एन्वाइमेंट लिए यहां पर हम एन्वाइमेंटली सस्टेनिबल और रिस्पॉंसिबल चॉइस पर जोर देंगे चाहे वो इंडिविजुल लाइफस्टाइल हो या नाशनल डेवलप्मेंट लेबल पर हो हमारा गोल है एक क्लीनर, ग्रीनर और ब्लूर फ्यूचर बनाने का और इस समिट के दौरान वरकिंग ग्रॉप्स अलग-अलग ट्रैक्स पर काम करेंगे जैसे की अग्रिकल्चर, अंटी-करॉप्शन, कल्चर, डिजिटल एकॉनमी, और इस समिकल्में, अपर्नी काम कि धना ब्लूं के लिटत के लिएखने हैंनी कि अट्यूचर आस वेल्टरकींट।। Summit के conclusion पर G20 के leaders declaration adopt करेगा जिसमें leaders अपनी commitment express करेंगे जो ministerial और working group meetings में discuss और agree हुई priorities के लिए है आपको अगर याद हो G20 में total 19 countries और EU शामिल है यानि 19 देश हैं Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, Germany, France, India, Indonesia, Italy, Japan, the Republic of Korea, Mexico, the Russian Federation, South Arabia, South Africa, Turkey, UK and the US India is G20 की presidency hold कर रहा है सिंदेंबर 2022 से नोवेंबर 2023 तक तो दोस्तों ये G20 summit एक बहुत बड़ा और important event है जहां पर global issues को discuss किया जाएगा अगर आपके पास इससे related कोई और सवाल हो तो आप comment section में ज़रूर पुछेगा and I hope इस वीडियो ने आपको आपके G20 से related questions का कहीं न कहीं जवाद दिया हो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे जरूर लाइक और हमारे चानल को सब्सक्राइब कीजिएगा and thanks a lot for watching Namaste J